चिराग पासवान की पार्टी कमाल कर रही है और तेजस्वी यादव चिराग पासवान के सामने हवा में उड़ गए। हवा में उड़ गए का मतलब कि चिराग पासवान की पार्टी ने नागालैंड में जो कमाल कर दिया है, जो डेटा आपको दिखेगा वो डेटा अपने आप में हैरान करने वाला है कि रामविलास पासवान के लाल चिराग पासवान नागालैंड में चुनाव लड़कर अपनी पार्टी को तीन सीट जिता रहे हैं और राष्ट्रीय जनता दल जीरो सीट। जो तेजस्वी यादव की पार्टी है उसको एक प्रतिशत वोट भी नहीं मिला, तो चिराग पासवान की पार्टी को लगभग नौ प्रतिशत वोट नागालैंड में मिला। यह अपने आप में बड़ी बात है कि नागालैंड के चुनाव में चिराग पासवान की पार्टी एक सीट जीत चुकी है, दो सीट पर लीड कर रही है, मतलब कि दो सीट पर आगे चल रही है और अब लगभग मानकर चलिए कि यही जो रुझान है वो परिणाम में तब्दील होगा। आगे हम आपको एक एक करके बताएंगे कि कैसे चिराग पासवान ने नागालैंड में नीतीश कुमार और जो तेजस्वी यादव की पार्टी है राष्ट्रीय जनता दल, दोनों को अपने सामने हवा में उड़ा दिया है। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहां से, तो आपको भारतीय जनता पार्टी दिख रहा होगा। भारतीय जनता पार्टी तीन सीट जीत चुकी है, नौ सीट पर वो लीड कर रही है और टोटल सीट बारह, मतलब कि भारतीय जनता पार्टी अब लगभग लगभग बारह सीट वहां पर जीत जाएगी। अब इसके बाद नीचे आइए, अगर जेडीयू का हालचाल देखेंगे तो अब तक जीरो सीट जीत पाई है, एक सीट पर लीड कर रही है और एक टोटल में दिखा रहा होगा जो लीड कर रही है, मतलब कि जेडीयू अगर जीत भी जाती है तो मात्र एक सीट। अब इधर आ जाइए लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास मतलब कि चिराग पासवान की पार्टी। अब चिराग पासवान की पार्टी क्या कमाल कर पाई है, तो चिराग पासवान की पार्टी एक सीट जीत चुकी है, दो सीट पर लीड कर रही है और टोटल में दिख रहा होगा आपको तीन सीट, मतलब कि चिराग पासवान की पार्टी वहां पर तीन सीट जीत रही है। इस पूरे लिस्ट में आपको आरजेडी का नामो निशान नहीं दिखेगा, क्योंकि राष्ट्रीय जनता दल ना कहीं से आगे चल रही है, ना कोई सीट अब तक जीत पाई है। और अगर आप आ जाएंगे वोट शेयर पर, वोट प्रतिशत पर, तो वोट प्रतिशत पर आपको पता चलेगा कि आरजेडी तो कहीं है ही नहीं। अब हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, तो आप ये डेटा देखिए, यहां पर है आरजेडी सबसे नीचे, आरजेडी जो है जीरो दशमलव पांच दो प्रतिशत वोट, मतलब कि आधा प्रतिशत वोट, एक प्रतिशत भी आरजेडी को वोट नहीं मिल पाया। अब आइए चिराग पासवान की पार्टी पर आठ दशमलव छह आठ प्रतिशत यहां पर है चिराग पासवान की पार्टी, जहां पर लिखा है आठ दशमलव सात प्रतिशत। इसका मतलब कि चिराग पासवान की पार्टी लगभग लगभग नौ प्रतिशत वोट पा चुकी है। अब आ जाइए इधर अब बीजेपी पर, तो बीजेपी वहां पर अठारह दशमलव सात चार प्रतिशत वोट अब तक उसको मिला है।
और अगर सीट के हिसाब से बातचीत करेंगे तो राष्ट्रीय जनता दल जीरो, चिराग पासवान की पार्टी लग रहा है कि तीन, नीतीश कुमार की पार्टी लग रहा है कि एक, और हम लग रहा है इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अब तक अंतिम परिणाम नहीं आया है। लेकिन अब जो पार्टी लीड कर रही है वो माना जा रहा है कि एक महत्वपूर्ण जो है कि वो अंतर बना चुकी है और लगभग लगभग यही रुझान जो है वो परिणाम में तब्दील हो जाएगा। तो कुल मिलाकर नागालैंड के विधानसभा के चुनाव में रामविलास पासवान के लाल चिराग पासवान ने कमाल कर दिया। तीन सीट उनकी पार्टी जीत रही है, उनकी पार्टी में टूट होती है, उसके बाद वो नागालैंड में जाकर चुनाव लड़ते हैं, वहां पर उनकी पार्टी के अब तीन विधायक होंगे, जबकि बिहार में एक भी विधायक नहीं है। तेजस्वी यादव की पार्टी जो बिहार में सबसे बड़ी पार्टी है, नागालैंड में जाकर चुनाव लड़ती है, उसकी पार्टी एक प्रतिशत भी वोट नहीं पाती है। मतलब कि वहां की चुनाव में, वहां की विधानसभा की इलेक्शन में सुपर फ्लॉप प्रदर्शन तेजस्वी यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल का रहा है। फिलहाल नागालैंड के चुनाव का परिणाम हमने आपको बताया। यहाँ पर पूरा का पूरा जो एक जिसको हम लोग कहते हैं कि यहाँ पर ग्राफ के जरिए समझाया गया है कि कौन सी पार्टी कितना प्रतिशत वोट पा रही है। ये रहा चिराग पासवान की पार्टी जो कि आठ दशमलव, यहाँ पर देखिए आठ दशमलव सात प्रतिशत के साथ चिराग पासवान की पार्टी है। वहीं भारतीय जनता पार्टी अठारह दशमलव सात प्रतिशत वोट। और आरजेडी की अगर बात करें तो आप यहां पर देखिए कि राष्ट्रीय जनता दल को मात्र जीरो दशमलव पांच दो प्रतिशत वोट मिला है। अब कुल मिलाकर नागालैंड के चुनाव का परिणाम क्या असर जो है वो अब आगे कितना पड़ेगा दिखने वाला विषय होगा, लेकिन फिलहाल नागालैंड में कहना पड़ेगा कि चिराग पासवान ने अपनी पार्टी का झंडा गाड़ दिया है। तेजस्वी यादव वहां पर चिराग पासवान के सामने नहीं टिक पाए। आगे अब जो भी तमाम जानकारी, जो भी नया अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप जनता जंक्शन के साथ बने रहिए। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।